आपके पास बहुत सारी रेमेडीज होती हैं उससे बचने की। आप anticipatory bail लगाइए या फिर हो सकता है किसी तरह का प्रोटेक्शन आपको कोर्ट से मिल भी जाए। बेलेबल ऑफेंस में जाकर आप anticipatory bail लगा देते हैं, मतलब यहीं से आप खुद को फंसाने की तैयारी खुद कर लेते हैं। जब भी किसी घर में कोई व्यक्ति अरेस्ट हो जाता है या फिर आपका कोई सगा संबंधी जानकार कोई भी व्यक्ति अगर अरेस्ट है, अभी उसको जेल भेज दिया गया है, तो उसकी बेल कराने में बहुत सारी परेशानियां आपके सामने आती हैं। बेल डिपेंड करता है, कोई भी अपराध हुआ, अपराध होने के बाद में कोई भी व्यक्ति वहां से भाग गया या फिर पुलिस की अप्रोच से, पुलिस की पहुंच से वो व्यक्ति दूर है, तो ऐसे में anticipatory bail का सहारा आपको लेना पड़ता है। anticipatory bail लेने के बीच में बहुत सारी अड़चने आपके बीच में आती हैं। anticipatory bail आप कैसे ले पाएंगे, क्या है उसका तरीका, कब आप पीओ डिक्लेयर हो जाएंगे, मतलब भगोड़ा आपको डिक्लेयर कर दिया जाएगा, साथ में ही क्या तरीका है कंप्लेंट से लेकर अरेस्ट तक, और मान लीजिए कि पीओ डिक्लेयर कर दिया गया तो आप सरेंडर कहां करेंगे, उन सब बातों पे आज डिस्कस करने वाले हैं अपनी इस वीडियो में। वीडियो को पूरा देखें और बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। दोस्तों, होता क्या है कि जब भी किसी व्यक्ति के अगेंस्ट में कोई भी कंप्लेंट पुलिस वालों के पास पहुंचती है, सिर्फ कंप्लेंट गई है, अभी कोई एफआईआर नहीं हुई है, तो ऐसे में होता क्या है कि पुलिस को एक प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करनी होती है। अब आप बोलोगे नहीं सर, मेरा मामला तो पॉक्सो का था या फिर मेरा मामला एनडीपीएस का था और सीधा पुलिस ने आके हमें अरेस्ट कर लिया, सीधा एफआईआर या कंप्लेंट को लॉन्च कर दिया। दोस्तों, ऐसा नहीं होता। होता क्या है कि पॉक्सो में और एनडीपीएस में डायरेक्ट पुलिस आपको अरेस्ट कर लेगी। यहां पर कोई प्रिलिमिनरी इंक्वायरी या फिर थोड़े बहुत भी साक्ष्य अगर पुलिस के सामने है, थोड़े से भी एविडेंस अगर आपके अगेंस्ट है, आपको अरेस्ट कर लिया जाएगा। आपके पास बहुत सारी रेमेडीज होती हैं उससे बचने की। आप anticipatory bail लगाइए या फिर हो सकता है किसी तरह का प्रोटेक्शन आपको कोर्ट से मिल भी जाए। anticipatory bail पर सीधा आप अप्रोच कर देते हो, जबकि मामला होता है सिर्फ और सिर्फ एक नोटिस का। नोटिस कभी भी आपके पास आए तो आपको करना क्या है, किसी भी कानूनी जानकार, आपके सगे संबंधी, आपके जानकार, जो भी कोई कानून के बारे में थोड़ी सी भी नॉलेज रखते हैं, उन्हें अपने साथ लेकर जाएं पुलिस स्टेशन में। आपके साथ कुछ नहीं होगा, परेशान मत होइए, घबराइए नहीं। या फिर किसी भी वकील साहब को आप कंसल्ट कीजिए, वकील साहब नॉर्मल सी अपनी फीस लेंगे, आपके साथ पुलिस स्टेशन जाएंगे और पूरे मामले को, माजरा क्या है उसको देखेंगे। और यह भी हो सकता है कि आपका केस तक खत्म हो जाए, आपको पुलिस स्टेशन से वापस ले आएंगे और कोई मुकदमा आप पर नहीं होगा, आगे नहीं चलेगा। बट अगर सीधा आप चले गए anticipatory bail लगाने के लिए, ज्यादातर लोग आपको एडवाइस करेंगे कि आप anticipatory bail लगाइए, बट आपको ऐसा करना नहीं है। आपको पहले तो पुलिस के नोटिस की तामील करनी है, जाना है, जाइए पुलिस स्टेशन, जाकर मिलिए उनसे और पूछिए कि मेरा गुनाह क्या है और उन्हें बताइए एग्जैक्टली स्टोरी क्या है। आप गुनहगार हो, आपने कोई भी कांड किया है तो दोस्तों ऐसे में भागना आपका लाजमी है। पर मैं आपको बता दूं, बहुत सारे रेमेडीज आपके पास होती हैं, अच्छे वकील साहब आपके साथ जाएंगे, मामला पुलिस स्टेशन से ही खत्म हो जाएगा। एंटीसिपेटरी आप बेल लगाएंगे, 438 ऑफ सीआरपीसी में प्रावधान है इस चीज का। मैंने कई बार यह भी देखा है इसके अंदर कि मामला क्या होता है, बेलेबल ऑफेंस है। बेलेबल ऑफेंस में जाकर आप anticipatory bail लगा देते हैं, मतलब यहीं से आप खुद को फंसाने की तैयारी खुद कर लेते हैं। दोस्तों, होना नहीं है। अगर मामला बेलेबल ऑफेंस है तो यह anticipatory bail नहीं लगती है। पुलिस स्टेशन जाइए, वहीं से आपको bail मिल जाएगी, वहीं से आपको छोड़ दिया जाएगा, घबराने की जरूरत नहीं है। anticipatory bail आप तब लगाएंगे जब मामले नॉन बेलेबल ऑफेंस के हैं। आप सबसे पहले लगाएंगे सेशंस कोर्ट में, जो लोअर कोर्ट है सीएमएम वाले मजिस्ट्रेट साहब के जो कोर्ट होते हैं, वहां anticipatory bail नहीं लगती है, वहां bail आपको नहीं लगानी है। bail कहां लगाएंगे? सेशंस कोर्ट में, सबसे पहले 438 ऑफ सीआरपीसी में। कोई भी आप नए वकील साहब हैं, कोई भी लॉ स्टूडेंट है, अभी कानूनी जानकारी आप ले रहे हैं, ये चीजें आपको समझना चाहिए। मैंने कई बार देखा है बेलेबल ऑफेंस के अंदर भी जाकर anticipatory bail लगा देते हैं, यहां से आपकी डिग्निटी पर सवाल उठ जाता है। दोस्तों, आपको दोस्तों करना क्या है, जैसे ही सेशंस कोर्ट में आप bail लगाएंगे, anticipatory bail पर सुनवाई होगी, सुनवाई होने के बाद में आपके पास में एक ऑर्डर आ जाएगा। ऑर्डर आने के बाद में जो सेशंस कोर्ट है वहां ज्यादा टाइम नहीं लगता है आपको, मैक्सिमम एक हफ्ते में सुनवाई आपकी हो जाएगी। पंद्रह दिन अगर लग भी जाए तो एक बात अलग है, कोई चीज मंगाई गई हो सकती है जो पुलिस वालों से कोई रिपोर्ट मंगाई है, वरना यहां पर मैक्सिमम एक हफ्ते में आपका काम हो जाएगा। हाई कोर्ट में आपको प्रॉब्लम आएगी दोस्तों। हाई कोर्ट में जैसे ही आप anticipatory bail लगाते हैं, लगने के बाद में पहले पुलिस फाइल मंगाई जाती है, जिसको आप डायरी बोलते हैं बहुत जगह पर, बहुत जगह पुलिस रिपोर्ट बोलते हैं, बहुत जगह नोटिस करना बोलते हैं, अलग अलग तरीकों से इस बात को बोला जाता है। जैसे ही नोटिस करते हैं, पुलिस फाइल कोर्ट में आती है। कोर्ट में आने के अंदर इस दौरान एक महीना, दो महीना, तीन महीने का टाइम आपको लग सकता है जब तक आप फरार हो। पर पहली जब सुनवाई होती है कोर्ट में, हाई कोर्ट में, उसी दिन आपके वकील साहब इंटरिम ऑर्डर की डिमांड कर सकते हैं। मतलब कि मुझे इंटरिम ऑर्डर दिया जाए, मुझे छोड़ा जाए, मतलब कि मुझे प्रोटेक्शन दी जाए। जब तक पुलिस फाइल नहीं आती, जब तक पूरा जो ब्यौरा है जब तक कोर्ट में नहीं आता, तब तक के लिए मुझे प्रोटेक्शन दी जाए, जब तक मुझे अरेस्ट ना किया जाए। यही होता है पहली डेट का मतलब। अगर ऐसे में नहीं होता है, प्रोटेक्शन आपको नहीं मिलती है, नोटिस फ्रेम होता है, डायरी मंगाई जाती है, वेट करना पड़ेगा। इसमें महीना, दो महीना, छह छह महीने का टाइम लगता है दोस्तों हाई कोर्ट में। Supreme Court अगर आप जाते हो, मान लो हाई कोर्ट में आपकी bail डिसमिस हो गई, आप गए Supreme Court में, Supreme Court जाने के बाद में जैसे ही पहले आपने एसएलपी लगाई है, अभी वहां पर जैसे आपने anticipatory bail लगाई, पहले वो एसएलपी में जाएगा, स्पेशल लीव पिटीशन में जाता है पहले वो, जैसे ही उसमें जाता है सुनवाई होती है, अगर आपके मामले में दम नजर आता है तो वहां पर नोटिस कर दिए जाते हैं और यहां पर आपको इंटरिम प्रोटेक्शन मैक्सिमम टाइम मिल जाता है, या फिर आपकी bail को डिसाइड कर देंगे, पंद्रह बीस दिन में नंबर Supreme Court में आ जाता है। ये डिपेंड करता है। हम जितनी बार भी Supreme Court में अपने केसेस को लेकर जाते हैं, मैक्सिमम बता रहा हूं आपको पंद्रह बीस दिन, महीने भर में आपकी पहली डेट लग जाएगी कोर्ट में। आप जाके अपनी बातों को कोर्ट में रख सकते हैं। उसके बाद में डिसाइड होता है कि अब आपका नोटिस होगा, मतलब एसएलपी को आगे बढ़ाया जाएगा या तभी डिसाइड कर दी गई, डिपेंड करता है। anticipatory bail को लेकर कोई भी आपके दिल में सवाल है, आप चाहते हैं ऑनलाइन कंसल्टेशन लेना, कोई हमारी हेल्प आप चाहते हैं, कुछ भी है, दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सएप करें, अपने सवालों को कमेंट बॉक्स में छोड़ें ताकि हम उस पर रिप्लाई कर सकें और आपका क्या मामला है उसके बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। कोई सवाल होंगे, हो सकता है हम आपको रिप्लाई देकर उसका कोई सॉल्यूशन आपको दे सके, या फिर ऑनलाइन कंसल्टेंसी के थ्रू भी हम आपके मामलों के बारे में आपको बता सकते हैं। हो सकता है कि बिना कोर्ट जाए, बिना anticipatory bail लगाए आपको कोई ना कोई सॉल्यूशन मिल जाए। दोस्तों, अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार तक शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को कानूनी जानकार बना सके। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो लीगल अवेयरनेस की वीडियोस आपके लेकर आते हैं वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।